भाई लोग दिल्ली के तिहार जेल में भायानक गेंगवार हुआ जिसमें टिल्लू ताजपुडिया का हत्या कर दिया गया जिसका जिम्मेदारी इस बार लॉरेंस विशनोई का साथी गोल्डी बरार ने लिया है रे मम्मा कहते हैं अपना टाइम आएगा एक वक्त था टिल्लू ताजपुडिया का भी टाइम आया था उसने गोगी का हत्या करवा दिया था पुलिस वालों के सामने दीन दाहरे कोर्ट के अंदर गोलियों से भुन दिया गया था रे भाई लोग जब गोगी को भूना गया चारो तरफ खलवाली मच गया था और इस बार जब टिल्लू ताजपुडिया को दिल्ली के तियार जेल के अंदर मारा गया है इसके बाद तो और भी जादा खलवाली मच गया रे भाई लोग वीडियो को पुरा देखना इस वीडियो में वतांगा किस तरह से कर नहीं था इसने दिल्ली के अंदर कई तरह का कांड करा था रेवाबबा टिल्लू ताजपुडिया का नाम सुनकर अच्छे अच्छों के पैंट में पैसाब निकल जाता था इस बार जिस तरह से टिल्लू ताजपुडिया को तियार जेल के अंदर मारा गया इसके बाद तो चारो तरफ बोकाल मच गया है भाई लोग जिस तरह से टिलू ताजपुडिया को मारा गया इस गटना को सुनने के बाद ऐसा लगता है कि भाई ये किसी फिल्म से कम नहीं था बदा दो टिल्लू ताजपुरिया को मारने के लिए लोहे के गिरील को काट दिया गया और भाई लोग गिरील को काटने के बाद चार अपराधी घुसता है टिल्लू ताजपुरिया के जेल के अंदर और टिल्लू ताजपुरिया के उपर खटा-खट हमला करना शुरू कर देता है रे मम्मा टिल्लू ताजपुरिया के उपर जिस तरह से हमला करा जाता है टिल्लू को कुछ समझना आता है कि भाई करूं क्या जेल के अंदर ही टिल्लू ताजपुरिया को इतना ज़्यादा पीटा जाता है जब तक टिल्लू ताजपुरिया मौत के दुआर पे नहीं पहुंच जाता तब तक टिल्लू को यो लोग नहीं छोड़ता और इस बार कहा जा रहा है कि टिल्लू का हत्या गोगी का हत्या का रे मममा जिस तरह से इस बार गोल्डी परार का एंटरी हुआ है इसके बाद से तो चारो तरफ खल वाली मच गया है अब बता दू कि गोल्डी परार जो कि अभी भी वी विदेश में है और भाई लोग गोल्डी परार को पंजाब पुलिस अब तक पकर नहीं पा रही है साल 2030 में आकिरकार टिलू ताजपुडिया का भी राम नाम सत्य होई गया और इसका जिम्मेदारी इस बार लॉरेंस बिशनोई गेंग का मास्टर माइंड गोल्डी बरार ने लिया अब आगे देखते हैं दिल्ली पुलिस क्या कदम उठाती है फिलाल इस वीडियो में इतन